Hello everyone, welcome back again to my YouTube tutorial. तो आज के इस ट्यूटोरियल में हम phishing के बारे में पढ़ेंगे और डिफरेंट phishing टेक्निक्स एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक बिल्कुल से कर दीजिएगा ताकि मैं और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए ला सकूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो phishing होता क्या है? तो phishing एक टाइप का अटैक है, ठीक है। phishing attack करके अटैकर बेसिकली क्या करता है, उसका मोटो ये होता है कि आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन, जैसे आपके क्रेडिट कार्ड इंफॉर्मेशन, आपका यूज़र नेम, आपका पासवर्ड, ये सब वो गेन करना चाहता है, ठीक है। तो phishing attack में क्या करता है, अटैकर यूज़र को ट्रिक करता है। वो ऐसा ट्रिक करता है कि वो यूज़र जो है वो अपने खुद की सेंसिटिव इंफॉर्मेशन क्रिमिनल को आ, दे दे, ठीक है, जिसका यूज़ आगे वो अटैकर क्रिमिनल पर्पस के लिए करता है, ठीक है। तो term phishing refers to an attack using mail program. Generally phishing email program मतलब ईमेल की हेल्प से होती है। To trick web users into revealing sensitive information that can be use for criminal purposes. तो ये सिंपल है। तो एक तरीके से यूज़र को ट्रिक करना कि वो अपनी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन रिवील कर दे थ्रू सम मेल, है ना, उसको हम क्या बोलेंगे, phishing बोलेंगे। अब अब जनरली phishing कंडक्ट कैसे होती है? अटैकर बेसिकली क्या करता है, आपको एक ईमेल भेजता है। आपको ऐसा लगेगा कि ये ईमेल तो एक जेन्युइन सोर्स से आया है, ये किसी बैंक से आया है, पोस्ट ऑफिस से आया है, ठीक है, या तो फिर कोई फाइनेंशियल सर्विसेज आपके एलआईसी ऑफिस से आया है, ठीक है। और आप क्या करोगे, ये सब सोच के वो ईमेल को ओपन कर दोगे और आपके यूज़र आईडी, पासवर्ड सब उसमें डाल दोगे, ठीक है। तो ये हो गया एक phishing का example कि हैकर phishing attack कर कैसे सकता है। तो hacker conduct phishing attack by using email messages that look like to appear through they have come from genuine source, जैसे कि post office, bank, online services, है ना। और अटैकर सिर्फ ईमेल का यूज़ नहीं कर सकता है phishing में, वो किसी भी सोर्स का यूज़ कर सकता है। तो जनरली वो ईमेल का ज़्यादा यूज़ होता है phishing में। तो attacker can also use text message, phone call भी कर सकता है इवन आपको, और इंस्टेंट इंस्टेंट मैसेजिंग जैसे व्हाट्सएप भी कर सकता है, ठीक है। और तो ये तो हो गई phishing की डेफिनेशन। अब इसको एक अपन daigram के तरीके से समझते हैं। मान लो कि आपको मेल आया, ये एक स्पाम ईमेल है, आपको ऐसा लग रहा है कि ये तो मेरे बैंक से आया है। जैसे ही आपने इस मेल को ओपन किया और उसमें दी वो लिंक को ओपन कर लिया, तो आप क्या गए, किसी फेक साइट पे चले गए जो एच से स्टार्ट हो रही है, बेसिकली फेक साइट HTTP से स्टार्ट होती है, ठीक है। अब इस फेक साइट पे आपको लग रहा है कि ये मेरी साइट बैंक की है और मैं एकदम सेफ हूँ। अब इस फेक साइट पे आपने आपका आईडी डाल दिया, पासवर्ड डाल दिया और जो पूछ रहा था ना वो सब डाल दिया बिना सोचे समझे। इससे हुआ क्या, जिसे ही आपने सबमिट बटन पे क्लिक करा तो ये सारी डिटेल्स किसके पास चली गई, अटैकर के पास चली गई। तो सबसे पहले तो फर्स्ट स्टेप क्या है, स्पाम ईमेल आया। उसके बाद सेकेंड स्टेप क्या है, user interaction with fake site. ये यूज़र को स्पाम ईमेल आया, यूज़र ने फेक साइट के साथ इंटरेक्शन किया और फिर यूज़र ने अपने आईडी, पासवर्ड और पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाले और user sensitive information is compromise, और सारी यूज़र की सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन। तो अब ये है कि phishing से बचने के लिए, phishing attack से बचने के लिए ऑर्गेनाइजेशंस ने बहुत प्रिवेंटिव मेजर्स लेके रखे हैं, ठीक है, सावधानियां बरती हुई है। उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में एंटी स्पाम डिटेक्शन सॉफ्टवेयर्स, ऐसे एंटी phishing सॉफ्टवेयर, ये सब इंस्टॉल करके रखे। और तो और उन्होंने कुछ आईपी एड्रेस ब्लॉक भी करके रखे। उन्होंने देखा है कि हाँ, इस, अम, इस आईपी एड्रेस से सबसे ज़्यादा phishing के मेल्स आते हैं, तो उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन में इस आईपी एड्रेस को ब्लॉक कर दिया ताकि अब कोई भी मेल इस आईपी एड्रेस से उनकी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं आ पाए। तो इसी चीज़ का फा-, इसी चीज़ को क्रिमिनल्स ने भी आइडेंटिफाई करा और उन्होंने क्या करा, अपने खुद के टूल्स एंड टेक्निक्स का यूज़ करने लगे, ठीक है, to bypass this detection tools, ताकि ये जो एंटी स्पाम डिटेक्शन सॉफ्टवेयर है।